आप लोगों ने क्षेत्रीय परिषदों के बारे में सुना होगा। उत्तरी क्षेत्रीय परिषद, मध्य क्षेत्रीय परिषद, पूर्वी क्षेत्रीय परिषद, पश्चिमी क्षेत्रीय परिषद, दक्षिणी क्षेत्रीय परिषद। और आप देखते हैं कि समय समय पर इनकी बैठकें भी होती रहती हैं। अभी चर्चा में इसलिए है क्योंकि जो हमारे केंद्रीय गृह और सहकारिता मंत्री साहब हैं, इन्होंने कोलकाता की कोल, पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता में वो जो पूर्वी क्षेत्रीय परिषद है ना, इसकी 25वीं बैठक की अध्यक्षता की है। तो क्षेत्रीय परिषदों के बारे में एक सामान्य जानकारी आप लोग अपने पास रखा करिएगा। इसकी स्थापना कब हुई, इनके काम क्या है, कार्य क्या है और इनमें कौन-कौन से राज्य आपके शामिल किस क्षेत्रीय परिषद में है। एक बार पहले आप पहले आप लोग पश्चिम बंगाल चलिए। देखिए हमारा प्यारा भारत है और इसमें आप देखेंगे पश्चिम बंगाल आपको दिखाई दे रहा है। ये पश्चिम बंगाल है। कोलकाता इसकी राजधानी, इसकी सीमा उड़ीसा, झारखंड, बिहार, सिक्किम और असम से लगती है। अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल, भूटान और बांग्लादेश तीन देशों से लगती है। यहाँ आप देखेंगे कि मुख्यमंत्री की बात करें तो ममता बनर्जी हैं अभी वर्तमान में। विधानसभा में दो सौ चौरानवे सीटें हैं, लोकसभा में बयालीस सीटें हैं, राज्यसभा में सोलह सीटें आपको देखने को मिलेंगी। अठासी हजार सात सौ बावन वर्ग किलोमीटर में आपका पश्चिम बंगाल फैला हुआ है। और ये आप देखिए बैठक में आप लोगों को ममता बनर्जी दिखाई दे रही होंगी, होम मिनिस्टर साहब अमित शाह साहब दिखा रहे हैं, हेमंत सोरेन आप लोगों को दिखाई दे रहे हैं। तो क्षेत्रीय परिषदें वैधानिक निकाय है, ना कि संवैधानिक। देखिए संवैधानिक निकाय कहने का मतलब होता है संविधान के किसी अनुच्छेद में उसकी स्थापना की बात कही जाती है। जैसे आप देखिए सुप्रीम कोर्ट हमारी संवैधानिक निकाय है, संविधान के अनुच्छेद 124 के तहत सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की बात कही गई है। जैसे चुनाव आयोग, भारतीय निर्वाचन आयोग एक संवैधानिक संस्था है, संविधान के अनुच्छेद 324 के तहत उसकी स्थापना की बात की गई है। लेकिन क्षेत्रीय परिषद क्षेत्रीय परिषदों की बात संविधान के किसी भी अनुच्छेद में नहीं की गई है। ये एक वैधानिक निकाय है। ये संसद के एक अधिनियम यानी कि राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956 द्वारा स्थापित की गई थी। वैधानिक निकाय कहने का मतलब है कि संविधान के हिसाब से इसकी स्थापना नहीं हुई है, संविधान में कहीं प्रावधान नहीं है, लेकिन आप देखेंगे कि एक अधिनियम के तहत इसकी स्थापना की गई है। ठीक है, और इस अधिनियम ने देश को पांच क्षेत्रों उत्तरी, मध्य, पूर्वी, पश्चिमी और दक्षिणी में विभाजित किया है और प्रत्येक क्षेत्र के लिए एक क्षेत्रीय परिषद की प्रदान किया है। और इन क्षेत्रों का निर्माण करते समय कई कारकों को ध्यान में रखा गया है, जिनमें शामिल हैं देश का प्राकृतिक विभाजन, नदी प्रणाली और संचार के साधन, सांस्कृतिक व भाषाई संबंध, और आप देखेंगे आर्थिक विकास, सुरक्षा एवं कानून व्यवस्था की आवश्यकता। उपयुक्त क्षेत्रीय परिषदों के अलावा संसद की एक अलग अधिनियम वर्ष 1970 के उत्तर पूर्वी परिषद अधिनियम द्वारा एक उत्तर पूर्वी परिषद बनाई गई थी और इसके सदस्यों में आप देखें तो असम, मणिपुर, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मेघालय, त्रिपुरा और सिक्किम शामिल हैं। तो इसके बारे में भी याद रखिएगा, हो सकता है पूछ ले। उत्तर पूर्वी परिषद की जो स्थापना हुई थी उसमें कौन-कौन से राज्य शामिल हैं? आपका असम भी शामिल है, मणिपुर भी शामिल है, मिजोरम भी शामिल है, अरुणाचल प्रदेश शामिल है, नागालैंड, मेघालय, त्रिपुरा और सिक्किम शामिल है। अगर हम लोग इनकी संरचना की बात करें क्षेत्रीय परिषदों की, तो आप देखेंगे कि सबसे पहले आप लोग उत्तरी क्षेत्रीय परिषद देखिए। इसमें आप लोगों को हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, राजस्थान, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली और संघ राज्य क्षेत्र चंडीगढ़, जम्मू कश्मीर, लद्दाख शामिल हैं। कहने का मतलब यह है कि जो आपकी उत्तर क्षेत्रीय परिषद है उसमें कौन-कौन से राज्य शामिल है? एक आपका देखेंगे हरियाणा है, हिमाचल प्रदेश है, पंजाब है, राजस्थान है और उसके बाद आप देखेंगे राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली है आपकी और संघ राज्य क्षेत्र आपका चंडीगढ़ है, जम्मू कश्मीर है और लद्दाख है। इसका अगर आपसे कभी मुख्यालय पूछे तो नई दिल्ली आपको देखने को मिलेगा। फिर आप आइए मध्य क्षेत्रीय परिषद के बारे में। मध्य क्षेत्रीय परिषद, इसमें छत्तीसगढ़, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश। फिर से सुन लीजिए, छत्तीसगढ़, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश शामिल है और इसका मुख्यालय आपको इलाहाबाद में देखने को मिलेगा, जिसे आप लोग प्रयागराज के नाम से जानते हैं। पूर्वी क्षेत्रीय परिषद की बात करें तो इसमें बिहार, झारखंड, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल राज्य शामिल है। इसका मुख्यालय कोलकाता में देखने को मिलेगा। इसी की 25वीं बैठक हुई है, जिसकी अध्यक्षता हमारे होम मिनिस्टर साहब ने की थी। ठीक है, तो इसमें बिहार, झारखंड, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल देखने को मिलेगा। पश्चिमी क्षेत्रीय परिषद, इसमें आप देखेंगे गोवा हो गया, गुजरात, महाराष्ट्र राज्य, संघ राज्य क्षेत्र दमन द्वीप और दादरा एवं नगर हवेली शामिल देखने को मिलेगा। इसका मुख्यालय मुंबई में देखने को मिलेगा। दक्षिणी क्षेत्रीय परिषद, तो इसमें आप देखेंगे आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु और राज्य और संघ राज्य क्षेत्र पुदुचेरी शामिल हैं। इसका मुख्यालय आपको चेन्नई में देखने को मिलेगा। राज्यों को भी याद रखिए कौन किस में शामिल है और इनका मुख्यालय भी आप लोग याद रखिएगा। अब बात आती है कि संगठनात्मक ढांचा इनका क्या है, तो इसका अध्यक्ष केंद्रीय गृह मंत्री इन सभी परिषदों का अध्यक्ष होता है। उपाध्यक्ष की बात करें तो प्रत्येक क्षेत्रीय परिषद में शामिल किए गए राज्यों के मुख्यमंत्री रोटेशन से एक समय में एक वर्ष की अवधि के लिए उस अंचल के आंचलिक परिषद के उपाध्यक्ष के रूप में कार्य करते हैं। यानी कि इस बार आप देखिए कि मुख्यमंत्री ममता बनर्जी हो गई, जैसे पश्चिम बंगाल की बात हो रही है, अगली बार अन्य राज्य की होंगी, इस तरह से क्रम चलता रहेगा। सदस्य की बात करें तो मुख्यमंत्री और प्रत्येक राज्य से राज्यपाल द्वारा नामित दो अन्य मंत्री और परिषद में शामिल किए गए संघ राज्य क्षेत्रों के से दो सदस्य शामिल रहते हैं। सलाहकार में देखें तो प्रत्येक क्षेत्रीय परिषद के लिए योजना आयोग, अब नीति आयोग, पहले योजना आयोग था और आप सभी जानते हैं कि 2015 में योजना आयोग को प्रतिस्थापित करके नीति आयोग आया था। नीति आयोग द्वारा नामित एक मुख्य सचिव और जोन में शामिल प्रत्येक राज्य द्वारा नामित एक अन्य अधिकारी विकास आयुक्त शामिल होगा। इसके उद्देश्य की बात करें अगर हम लोग, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि अगर इसकी स्थापना हुई है तो कोई तो उद्देश्य रहा होगा इसका, तो राष्ट्रीय एकीकरण को साकार करना और आप देखेंगे कि तीव्र राज्यक संचेतना, क्षेत्रवाद तथा विशेष प्रकार की प्रवृत्तियों के विकास को रोकना, केंद्र एवं राज्यों को विचारों व अनुभवों का आदान प्रदान करने और तथा सहयोग करने के लिए सक्षम बनाना, विकास परियोजनाओं के सफल एवं तीव्र निष्पादन के लिए राज्यों के बीच सहयोग के वातावरण की स्थापना करना। और परिषदों के काम क्या है तो आर्थिक और सामाजिक नियोजन के क्षेत्र में सामान्य हित का कोई भी मामला, सीमा विवाद की बात करें तो भाषाई अल्पसंख्यक अल्पसंख्यकों या अंतरराज्य परिवहन से संबंधित कोई भी मामला हो, इसमें इसे आप देखिए समाधान करने के लिए करता है। राज्य पुनर्गठन अधिनियम के तहत राज्यों के पुनर्गठन से संबंधित या उससे उत्पन्न कोई भी मामला हो, इसके लिए भी काम करता है। तो यही आपके क्षेत्रीय परिषदों के काम है। ठीक है, तो मुझे लगता है कि अगर क्षेत्रीय परिषदों से अगर क्वेश्चंस आएंगे आपके एग्जाम में तो आसानी से आप लोग उनका जवाब दे पाएंगे। इतना ओवरव्यू एक आप लोग इसके बारे में अपने पास रखिएगा।